Hello students, I am Tafzeel Khan, assistant professor from Dayal Group of Institution. Last class में हम लोगों ने कुछ Accounting की टर्मिनोलॉजीज पढ़ी थी, उसी को आज हम लोग एक्सपेंड करते हैं क्लास को, वहीं से स्टार्ट करते हैं फिर से। तो पिछली बार हम लोगों ने जो टर्म्स पढ़े थे, I hope वो क्लियर होंगे। कोई कंफ्यूजन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। अगले ही क्लास का ये कंटिन्यूएशन रहेगा। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कुछ और टर्म्स। जो पहला है अकाउंट्स पेएबल। अब अकाउंट्स पेएबल क्या होता है? अकाउंट्स पेएबल का मतलब ये है कि वो खर्चे आपकी ऑर्गेनाइजेशन के, आपकी फर्म के जो हो चुके हैं बट पेमेंट अभी आपने नहीं किया है। क्लियर? अकाउंट्स पेएबल यानी आपने कोई उधार ट्रांजैक्शन कर लिया है, ठीक, लेकिन जिसका पेमेंट होना अभी बाकी है। क्लियर? तो वो सारे के सारे आ जाते हैं अकाउंट्स पेएबल में। Next is accounts receivable. अब अकाउंट्स रिसीवेबल जस्ट इसका ऑपोजिट है। सपोज आपने आ, कोई उधार सामान किसी को बेच दिया, ठीक, अब सामान तो उसके पास पहुंच गया लेकिन उससे अभी पेमेंट आपको नहीं मिला हुआ है। तो इस तरह के तमाम पेमेंट जो होंगे आपके गुड्स से रिलेटेड हों, आपके किसी सर्विस से रिलेटेड हों, वो सारे के सारे कहलाते हैं अकाउंट्स रिसीवेबल, यानी उसके अगेंस्ट अभी आपको पैसा मिलना बाकी है। क्लियर? तो अकाउंट्स पेएबल यानी पेमेंट करना बाकी है। तमाम इस तरह के जो बिल होंगे, तमाम इस तरह की जो पेमेंट होगी वो कहलाती है अकाउंट्स पेएबल, यानी पेएबल यानी अभी आपने पे नहीं किया। रिसीवेबल, अकाउंट्स रिसीवेबल का मतलब क्या हुआ कि अभी रिसीव नहीं हुआ, you you are going to receive it in future, future में आपको वो पैसा मिलेगा। Next is book value. What is book value? Book value का मतलब ये होता है कि किस वैल्यू पे आप आ, किसी एसेट या लायबिलिटी को अपने अकाउंट्स में रिकॉर्ड कर रहे हैं। फिर से सुनिए, किस जिस वैल्यू पे आप किसी ट्रांजैक्शन को, किसी एसेट या लायबिलिटी को रिकॉर्ड कर रहे होते हैं अकाउंट्स में, उस वैल्यू को बोलते हैं बुक वैल्यू। सपोज आपने कोई मशीनरी आज से तीन साल पहले खरीदी थी, मान लीजिए फोर्टी लैक्स की, ठीक है, तो बुक में वो अपीयर हो रही होगी फोर्टी लाख की, हाँ, लेकिन हर साल यानी हर महीने हर हफ्ते इस तरीके से कोई भी एसेट जो होता, होता है आपका वो डेप्रिशिएट होता है। डेप्रिसिएशन आप लोग को पता होगा, डेप्रिसिएशन का मतलब कंटिन्यूअस रनिंग की वजह से एसेट्स की कीमत जो कम हो जाती है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं uh, क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं हम लोग डेप्रिसिएशन। तो आप बुक वैल्यू जो दिखा रहे हैं, बुक वैल्यू में से डेप्रिसिएशन माइनस करते करते आपकी वैल्यू चेंज होगी, लेकिन हम लोग एसेट को जो दिखाते हैं वो कितने पे दिखाते हैं, वो बुक वैल्यू पे। यानी हमने जो सामान खरीदा, जो सामान बेचा, तो जिस वैल्यू पे हम वहां पे रिकॉर्ड कर रहे होते हैं ना उस एसेट को अकाउंट में, उस वैल्यू को हम लोग बोलते हैं book value. Clear? Next is <clears throat> inventory क्या है?
इन्वेंट्री का मतलब ये होता है कि तमाम वो एसेट्स, उस तरह के एसेट्स जो किसी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन ने खरीदे हैं, उसको सेल आउट करने के लिए किसी पार्टी को, और वो जो बच गए, यानी वो एसेट्स जो बिक गए वो तो सेल हो गई, लेकिन जो बच गए वो आपके कहलाते हैं इन्वेंट्री। फिर से, फिर से ध्यान से सुनिए, इसको स्टॉक भी बोला जाता है, ठीक है, जैसे आपने सुना होगा ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक। तो inventory is nothing but stock only, but ये होता क्या है इसको समझ लीजिएगा, इसमें वो तमाम एसेट्स आएंगे जो आपने परचेस किए हैं to sell it to any other party, लेकिन जो सेल आउट नहीं हुए आपके पास बच गए, वो कहलाती है inventory. Clear? <clears throat> Next is what is direct expense. अब ये कौन से तरह का खर्चा होता है? So direct expense is an expense, यानी all those expenses which can be directly associated to your product और सर्विस, यानी वो तमाम एसेट्स, सॉरी, वो तमाम expenses which can be directly associated with your product और सर्विस। अब सपोज ये पोडियम है, ठीक, अब ये क्या है, ये वुड का बना हुआ है, तो इसमें आप अगर देखो तो देख के ही आपको पता लग रहा है कि हाँ इसमें वुड लगी होगी, गम लगा होगा, या एक्स वाई जेड क्या क्या सामान लगा होगा, आप देख के बोल सकते हो। तो यानी इसमें वुड लगी, गम लगा, इसमें कोई लेबर लगा होगा जिसने इसको बनाया होगा। तो यानी ये तमाम एक्सपेंसेस अगर ना होते तो ये स्ट्रक्चर बन ही ना पाता। तो ये इस तरह के सारे खर्चे क्या कहलाते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो direct expenses are those expenses which can be directly associated with the product और सर्विस। क्लियर? अब दूसरी चीज आती है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, जस्ट इसका opposite, all the expenses which can not be directly associated with the product और सर्विस, यानी बनने में तो इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इसके बियॉन्ड। अब सपोज uh, मैन्युफैक्चरिंग हो रही है कार की एक उसके uh, अपने जो है प्लांट में, लेकिन वो सेल हो रही होती है शोरूम में, तो आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा है, आपका जो रेंट है, ठीक है, जो कार बनने में इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन उसको सेल आउट करने में, सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन के सारे खर्चे, तो ये सारे खर्चे जो मैन्युफैक्चरिंग के बाद के हैं वो सारे जो डायरेक्टली जुड़े हुए नहीं है प्रोडक्ट से, वो क्या, वो क्या कहलाते हैं, वो सारे आपके हो जाएंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। क्लियर? जैसे इसी का एग्जांपल ले लें, अब ये बन गया, बनने के बाद हमने इसको शोरूम में रखा, उस शोरूम का रेंट है, उस शोरूम की इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, वहाँ के स्टाफ की सैलरी है, वहाँ के मैनेजर की सैलरी है, वो सारे के सारे एक्सपेंसेस जो आपके होंगे वो सारे होंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। क्लियर? फिर आता है एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म, बैड डेप्ट। अब ये सर बैड डेप्ट क्या होता है? बैड डेप्ट का मतलब होता है वो पैसा, फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को याद होगा पिछले क्लास में हमने बताया था डेटर क्या होता है। तो डेटर वो पर्सन होता था जिसको हमने कोई उधार सामान बेचा है और वो अभी हमको पेमेंट करेगा, अभी उसने पेमेंट नहीं किया है।
क्लियर? तो अब मान लीजिए एक कोई ड्यू डेट आई, सपोज थर्टीएथ ऑफ, अ, नवंबर आपकी, अ, ड्यू डेट थी, आके चली गई, आपने इधर से कॉल किया कि सर आपका पेमेंट ड्यू है, प्लीज़ पेमेंट कर दीजिए। आपने एक और डेट दे दी फर्दर कि ठीक है सर 5 दिसंबर को कर दीजिएगा सर, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को कर दीजिएगा सर, नहीं हो रहा है पेमेंट। लास्ट डेट, कई डेट आपने ग्रेस, अ, और भी, अ, दे दिया डेट्स, लेकिन वो पेमेंट नहीं कर रहा है। अब आपको श्योरिटी है कि ये पैसा जो मिलना था अब नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस पैसे को जो आपका डेटर का पैसा था डूब गया, इज नोन एज बैड डेप्ट। वो डेटर बैड हो गया, यानी अब वो पैसा नहीं मिलेगा जो किसी से मिलने वाला था आपको। क्लियर? तो बैड डेप्ट वो पैसा है जो मिलने वाला था, मिला नहीं। Clear? Next is bad डेप्ट रिकवर्ड। अब आप मान चुके थे कि एक ऐसा डेटर का पैसा जो मिलना था अब नहीं मिलेगा, आप भूल गए उस पैसे को कि हाँ एक कोई इस नाम का डेटर था जिसने मेरा पैसा नहीं दिया, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, अचानक से उसके दिल में कुछ दया आई या एक्स वाई जेड, हो सकता है मे बी वो भूल गया हो आपके कॉल को उस टाइम पे वो अटेंड ना कर पा रहा हो, एक्स वाई जेड कोई भी रीजन हो सकता है। अचानक से वहाँ से फोन आता है कि, अ, सर आपका वो इतना इतना पेमेंट बाकी था, I want to do that payment in फला फला डेट। वो उस डेट पे अगर पेमेंट कर देता है तो आप क्या कहेंगे, यानी आपने पहले ही रिकॉर्ड कर लिया तो उसको डूबा हुआ पैसा यानी बैड डेप्ट। लेकिन अब क्या हुआ कि अचानक से वो पैसा अनएक्सपेक्टेडली वो आ गया आपके पास, तो वो क्या कहलाएगा, बैड डेप्ट्स रिकवर्ड। क्लियर? यानी आप जिस पैसे को डूबा हुआ सोच रहे थे वो वापस आ गया है आपके पास, तो वो पैसा कहलाता है बैड डेप्ट्स रिकवर्ड। क्लियर? तो आई होप, uh, अब सारे टर्म्स, uh, 90% मान के चलिए सब कवर्ड हैं। इसके बाद जो मैं क्लास स्टार्ट करूंगा उसके बीच बीच में जो टर्म्स आएंगे वो हम लोग, uh, देन एंड देयर, uh, क्लियर करते चलेंगे। तो ये Accounting टर्मिनोलॉजीज का आज दूसरा क्लास था। अब आई होप कोई, uh, कंफ्यूजन नहीं रह गया होगा। फिर भी अगर कोई टर्म नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग प्लीज़ उसको पूछिएगा, ठीक है। Thank you students, thank you so much.